मैं दोबारा क्वेश्चंस आप सभी को समझा देता हूँ, हो सकता है मे भी कुछ बच्चों को समझ में नहीं आए, बस एक ओवरव्यू दिया था, तो मैं दोबारा क्वेश्चन ये समझा दूंगा और फिर वैसे वैसे करेंगे। ये मैंने लो मिटा दिया, ठीक है जी सर। हमें बनाना है अप्रैल, मई, जून। सर ऊपर लिखना है कैश बजट, ऊपर लिखना है बजट। चलिए सर, सबसे पहले क्या है, पर्टिकुलर ओपनिंग बैलेंस, फिर लेके चलेंगे हम रिसिप्ट या फिर बोल लो इनफ्लो। चलिए ओपनिंग बैलेंस क्वेश्चन को पढ़ा जाए तो क्वेश्चन में कहता है जी एक्सपेक्टेड पच्चीस हज़ार रुपये हमारे पास अप्रैल के महीने में कैश है। तो सर अप्रैल का पच्चीस हज़ार हो गया ओपनिंग बैलेंस, ठीक है। सेल्स, पहले एक एक एडजस्टमेंट पढ़ लेते हैं। कहता है period allowed by supplier two महीने, जिससे सामान खरीदते हैं वो दो महीने का हमें अलाउड करता है सप्लायर। तो मोटी मोटी बात, सप्लायर तो पेमेंट में आएगा ना, पेमेंट की बात कर रहे हैं तो वो सर कहाँ आएगा, वो वो तो आएगा सर पेमेंट में। जी सर पेमेंट में आएगा। तो यहाँ पे हम पेमेंट भी बना लेते हैं, यहाँ बना लेते हैं, दैट इज आउटफ्लो। पेमेंट बना लिया, दैट इज आउटफ्लो। चलिए सर, यानी कहता है दो महीने बाद, जैसे आपने कोई भी परचेज किया है फेब में, आपने परचेज किया है फेब में, तो फेब में जब आपने परचेज किया है तो इसका पेमेंट दो महीने बाद दोगे, तो फेब वाले का पेमेंट जो होगा आप जो पेड करोगे फेब में तो करोगे नहीं, मार्च अप्रैल, यानी पेड कब करोगे? अप्रैल में। और मार्च वाले का पेमेंट कब करोगे सर? आफ्टर टू मंथ, तो ये मई में आएगा। और अप्रैल वाले का पेमेंट कब करोगे? After two month, that is June में। जून वाले का पेमेंट अप्रैल, अप्रैल के बाद मई वाले का पेमेंट कब करोगे? That is two month after July में। हालांकि हमें जुलाई का बनाना नहीं है तो उतने ज़्यादा डिटेल में जाएंगे भी नहीं। तो पेमेंट में बात करते हैं क्रेडिटर को। तो सर हम जो अप्रैल महीने में पेमेंट करेंगे वो करेंगे फेब वाली पेमेंट, that is forty thousand, और इसके बाद पचास हज़ार, इसके बाद बावन हज़ार। पहले पॉइंट में किसी को डाउट तो बताइए, किसी को डाउट है तो बताइए। कितने मार्क्स का आता है ये आपका? दस नंबर का भी आ सकता है, पंद्रह नंबर का भी आ सकता है, डिपेंड ऑन सिचुएशन, और नहीं भी आ सकता, सब रहता है इसमें। तो बताइए पहले वाले में, पहले वाले में किसी को डाउट? नो डाउट। चलिए अगली बात पढ़ लेते हैं, एडजस्टमेंट। दूसरे एडजस्टमेंट की बात करते हैं। कहता है जो भी सेल्स होगा, जो भी सेल्स होगा, इस सेल्स का पच्चीस परसेंट तो कैश में बेच देंगे, बाकी जो बच गया seventy five percent that is हम बेचेंगे उधार पे। कहता है पच्चीस percent sales cash and the period of credit allowed to customer for one month, और बाकी ये जो उधार बेचा है ये वन मंथ के बाद हमें पैसा मिल जाएगा। यानी सर बहुत सिंपल सी बात है, मैं बात कर लेता हूं सत्तर हजार फरवरी की, यहां मैं बात कर लेता हूं फेब मंथ की, तो लाइन खींच देते हैं, ठीक है। हम बात कर लेते हैं फैब की। फैब का हिसाब किताब देखना आप जरा। सर फैब का हिसाब किताब होगा जी, हमने फैब में बेचा है सत्तर, सत्तर का पच्चीस परसेंट तो फैब में ही मिल गया होगा, सत्तर का पच्चीस परसेंट तो फैब में ही मिल गया होगा, that is सत्रह हज़ार। और बाकी जो बच गया हमारा बावन हज़ार पाँच सौ, ये मिलेगा अगले महीने, यानी ये पैसा कब मिला होगा? मार्च। तो क्या हम फैब का बना रहे हैं? तो जवाब है सर फैब का तो बना ही नहीं रहे। मार्च का बना रहे हैं क्या? मार्च का तो बना ही नहीं रहे, तो ये वाला सेल हमारे किसी काम का नहीं। अब मार्च वाले सेल की बात करते हैं। मार्च वाले सेल में अगर देखा जाए तो है अस्सी हज़ार, अस्सी हजार का ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी फाइव, बीस हजार तो यहाँ सेल हो गया मार्च में ही, और बाकी का पिछहत्तर परसेंट आपका जो बचता है साठ हजार, वो मिलेगा आपको अप्रैल में। यानी सर सेल्स की हम बात करें और कलेक्शन फ्रॉम डेटर की बात करें तो जो मार्च में बेचा है साठ हजार उसका पैसा हमें अप्रैल में मिलने वाला है। मार्च के बाद अप्रैल की बात करते हैं सर, अप्रैल की सेल है 92, तो 92 का 25 तो अभी मिल जाएगा, 92 का 25 अभी मिल जाएगा, दैट इज तेईस हजार, और बाकी चला जाएगा आपका मई में, तो तेईस सेल्स तेईस हजार रुपये यहाँ मिल गया, बाकी चला गया मई में, डेटर से पैसा मिलेगा 69। यानी हर महीने का सेल्स का 25% इसी महीने, 75% अगले महीने। चलिए हमने अप्रैल का कर लिया, मई में क्या होगा फिर से, मई में भी होगा ना, सॉरी पहले मई में देखते हैं, तो 25% इसी महीने मिल जाएगा हमें। कितने का सेल है सर, एक लाख का, एक लाख का 25% तो मिल गया पीछे, और बाकी का अगले महीने यहाँ, समझ रहे हो। आगे एक बीस है, फिर 25% मिल जाएगा, दैट इज तीस हजार, और बाकी का नब्बे हजार अगले महीने, तो अगले महीने का बनाना नहीं है। देखिए पहले सेल को देखिए, किसी को दिक्कत है तो बताइए। सेल्स में देखिए किसी को दिक्कत, बाकी तो सब आसानी है, बस सेल्स में ही आपको थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड एडजस्टमेंट आएंगे आगे चल के भी। है किसी को दिक्कत सेल्स में? अदिति, साक्षी, हिना, बताइए किसी को सेल्स में डाउट? No doubt. चलिए सर दूसरा C adjustment, delay payment in wages one month. भैया वेजेस को हम एक महीने बाद पेमेंट करेंगे, तो हम अप्रैल में जो पेमेंट करेंगे वो अप्रैल का पैसा नहीं देंगे, अप्रैल वाला पेमेंट करेंगे इसमें, इसका पेमेंट करेंगे इसमें, तो अप्रैल में जाएगा हमारा पीछे महीने का पेमेंट। तो मार्च वाला पेमेंट अप्रैल में आ जाएगा वेजेस। तो मार्च में कितनी पेमेंट है सर? मार्च में पेमेंट है वेजेस का आठ हजार, आठ हजार। अप्रैल वाला मई में जाएगा नौ हजार, मई वाला जून में जाएगा दस हजार। एक्सपेंस कुछ नहीं, ये वेजेस और एक्सपेंस में दोनों में एक ही कहानी है। कहता है वेजेस एंड, तो सर एक्सपेंस में भी कर देते हैं। यहाँ पे पेमेंट होगा एक्सपेंस में कितने, सात हजार, ये भी सात, ये आठ। कहता है इनकम टैक्स हमने जून में पेमेंट किया है, तो सर इनकम टैक्स करो पेमेंट।
इनकम टैक्स जून में, तो सिर्फ जून के महीने में जाएगा, दैट इज खत्म कहानी। अब बस टोटलिंग करना है। चलिए सर पहले इसका टोटल कर लेते हैं, पच्चीस हज़ार, तेईस हज़ार और साठ हज़ार, दैट इज एक लाख आठ हज़ार, टोटल एक लाख आठ हज़ार। आप ऐसा नहीं कि फिर इसका कर लीजिए, इसका नहीं कर सकते अगला, क्योंकि ओपनिंग बैलेंस जब तक नहीं आएगा नहीं कर सकते। चालीस और पंद्रह पचपन हज़ार, ये भी टोटल बी हो गया। अब निकाल लेंगे हम बैलेंस, इसको बोलेंगे कैश बैलेंस या फिर बोल सकते हो क्लोजिंग बैलेंस। तो माइनस पचपन हज़ार, तिरपन हज़ार रुपये बचा है सर, और ये तिरपन हज़ार आ जाएगा हमारा, समझे। अब तिरपन पच्चीस sixty nine one forty seven, इसका टोटल करेंगे पाँच सोलह पचास और सोलह सिक्सटी सेवन, और इन दोनों को जोड़ देते हैं एक सैंतालीस और सड़सठ, क्यों दो लाख चौदह हज़ार, अच्छा प्लस कर दिया, माइनस करना था, एक सैंत अस्सी हज़ार, और ये अस्सी हज़ार पहुंच गया जी यहाँ। अब अस्सी हज़ार, तीस हज़ार, एक पिचासी और प्लस बावन हज़ार, दस हज़ार, आठ हज़ार, ninety five minus one eighty, नब्बे हज़ार बच गया जी हमारा क्लोजिंग बैलेंस। ये था जी हमारा कैश बजट का सिंपल क्वेश्चन। कौन सा ये? अच्छा यहाँ सिक्सटी सिक्स आएगा ये, पचास पचास, हाँ सिक्सटी सिक्स आएगा। और फिर ये भी इक्यासी जाएगा, ये छियासी, और ये तो ठीक है, ये चलिए जी, ये बन गया हमारा कैश बजट। कोई दिक्कत? क्लियर है यहाँ तक? सर वेजेस का कॉन्सेप्ट बता दो। बिल्कुल, देखो वेजेस में क्या कहता है मैं मिटा के बता देता हूँ। सर वेजेस में कहता है, लाइन देखना, कहता है डिले पेमेंट, पैसा नहीं देंगे वेजेस और खर्चे को एक महीने, यानी आप अगर अप्रैल में काम करोगे तो अप्रैल में पैसा नहीं मिलेगा, मई में, तो हम तो आउटफ्लो तो मई में जाएगा वो। तो इसका मतलब सर अगर फेब में मैंने नौकरी की है तो फेब का पैसा मुझे, मुझे मिलेगा कहाँ? सेम अगर हम बात करें जो हमने मार्च, फेब के बाद मार्च में नौकरी की है वो पेमेंट जाएगा, यानी अप्रैल में पेमेंट तो जाएगा लेकिन मार्च वाला जाएगा। सेम अगर मैं बात करूं कि जो मार्च के अंदर जॉब करेगा उसका पेमेंट जाएगा, तो यानी एक एक महीने पुराना वेजेस जाएगा, सिंपल सी बात है। तो हम अगर अप्रैल में पेमेंट जो करेंगे ना वो अप्रैल महीने की नहीं होगा, कब का होगा? मार्च। तो मार्च वाला पेमेंट कर दो, अप्रैल वाला पेमेंट कर दो, मई वाला पेमेंट कर दो, जून वाला तो जुलाई में जाएगा। तो वही मैंने करा, मार्च, अप्रैल और मई। क्लियर है?